प्रभातकबर.com विश्वास्वही रवतार नहीं किया है कि वो भाकपा में घुटन महसूस कर रहे हैं मंगलवार को कनहिया कुमार और राहूल गांधी की मुलाकात भी हुई इसके बाद कनहिया के कॉंग्रेस में जाने की अटकले लगनी शुरू हो गई है कनहिया कुमार मूल रूप से बिहार से जुड़े हैं माना जा रहा है कि उन्हें बिहार की बड़ी जिम्मेदारी कॉंग्रेस पार्टी दे सकती है बिहार में कॉंग्रेस की पस्त हालत के बीच उन्हें पार्टी को फिर से खड़ा करने की भूमिका देने की अटकले लग रही है राजनीती में कनहिया कुमार नए नहीं है जवाहर लाल नहरू बिश्विद्याले में कथित देश बिरोधी नारे को लेकर कनहिया कुमार पर खूब राजनीती हो चुकी है दूसरी तरफ कनहिया कुमार 2019 के लोग सभा चुनाओं में बिहार की बेगु सराई सीड से परत्याशी बने थे हाकपा के टिकट पर चुनावी मैदान में उतरे कनहिया कुमार को केंद्रिय मंत्री और बीजेपी केंडिडेट गिरीराज सिंग ने बुरी तरह हराया था पिछले साल बिहार बिधान सभा चुनाओं में भी कनहिया कुमार ने परचार किया लेकिन महागटवंधन को अपेक्चित सफलता नहीं मिली पशिम मंगाल बिधान सभा चुनाओं में भी कनहिया कुमार परचार के लिए पहुँचे थे रिजल्ट निकलने पर टीमसी के बाद बीजेपी दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बनी थी पशिम मंगाल चुनाओं के नतीजों में लिफ्ट पार्टियों का सफाया हो गया दावा किया जा रहा है कि कॉंग्रेस कनहिया कुमार को उत्तर प्रदेश के बिधान सभा चुनाओं में पार्टी के परचार का जिम्मा दे सकती है इस रिपोर्ट में इतना ही दूसरी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ